मार्च उन्नीस सौ तीस के बाद का दौर, नमक आंदोलन की लपटें अंग्रेजी हुकूमत को झुलसाने लगी थीं। इसी आंदोलन के दौरान सत्याग्रह करने एक बीस साल का लड़का आगरा पहुंचा। हाथ में भारत का ध्वज लिए लड़के से अंग्रेज पुलिस वालों ने तिरंगा छीनने की कोशिश की। पुलिस ने कई बार कोशिश की, लेकिन उसने तिरंगा नहीं छोड़ा। लड़के को पीटा गया। उसने झंडा अपने मुंह में दबा लिया। इस झंडे के टुकड़े उसके मुंह से तभी निकाले जा सके जब वो बेहोश हो गया, और ऐसा पुलिस ने नहीं बल्कि डॉक्टरों ने किया था। इस लड़के का नाम था shriram sharma और आगे चलकर इसी ने समाज सुधार के लिए गायत्री परिवार की स्थापना की। बीस सितंबर उन्नीस सौ ग्यारह को आगरा के आंवलखेड़ा में जन्म हुआ था shriram sharma का। आज हम उनकी ज़िंदगी को करीब से जानेंगे और साथ ही समझेंगे कि गायत्री परिवार क्या है और यह कैसे काम करता है। shriram sharma का जन्म एक जमींदार घराने में हुआ था। पिता पंडित रूप किशोर शर्मा राजपुरोहित होने के साथ साथ विद्वान भगवत कथाकार भी थे। वह दूर दराज के राजघरानों के राजपुरोहित विद्वान भगवत कथाकार थे। हालांकि श्रीराम एक जमींदार घराने से थे, लेकिन उनका मन शुरुआत से ही अध्यात्म साधना और गरीबों मजदूरों की तकलीफ को लेकर संवेदनशील रहता था। एक बार गांव की एक महिला को कुष्ठ हो गया तो बालक श्रीराम ने परिवार का विरोध सहकर भी उसी की टोली में जाकर उसकी पूरी सेवा की। shriram sharma ने सिर्फ बारह साल की उम्र में अध्यात्म की राह पकड़ ली। shriram sharma उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ तैंतीस तक स्वतंत्रता सेनानी रहे। बड़े हुए तो आर्य समाज मथुरा के प्रमुख बन गए। उन्होंने पैंतीस सौ से ज़्यादा किताबें लिखी। जब shriram sharma पंद्रह साल के थे तब मदन मोहन मालवीय ने कान में फूंककर उन्हें गायत्री मंत्र की दीक्षा दी थी। बड़ी बात यह है कि shriram sharma ने पंद्रह साल की उम्र से चौबीस साल की उम्र तक हर साल चौबीस लाख बार गायत्री मंत्र का जाप किया। आज़ादी के आंदोलन में हिस्सा लिया, तीन बार जेल गए। वे घर वालों के विरोध के बावजूद कई समय तक भूमिगत कार्य करते रहे। जेल में भी श्रीराम अपने साथियों को शिक्षण दिया करते और वे वहां से अंग्रेजी भाषा सीख कर लौटे। जेल में उन्हें देवदास गांधी, मदन मोहन मालवीय और अहमद किदवई जैसी हस्तियों का मार्गदर्शन मिला। श्रीराम पर गणेश शंकर विद्यार्थी का बहुत प्रभाव पड़ा। इन्हीं की वजह से पंडित जी राजनीति में आए थे।
राजनीति में एंट्री हुई तो महात्मा गांधी के भी करीब आए। उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन के वक्त श्री राम को मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का प्रभारी नेता नियुक्त किया गया था। मैनपुरी षड्यंत्र में भी वह शामिल रहे। श्रीराम शर्मा उन्नीस सौ बयालीस में आगरा षड्यंत्र केस में भी शामिल रहे थे। इस केस का नाम king emperor versus Shriram Sharma था। इस मुकदमे में पंडित जी के बेटे रमेश कुमार, बेटी कमला और बड़े भाई बाला प्रसाद शर्मा भी गिरफ्तार किए गए थे। साल उन्नीस सौ पैंतालीस के अंत में सभी लोग रिहा हुए। जेल में बंद रहने के दौरान पंडित जी को यातनाएं भी दी गई और इस वजह से उनके कान का पर्दा फट गया। आज़ादी के बाद भी वे लेखन का कार्य करते रहे। ग्लूकोमा की वजह से पंडित जी की दोनों आंखों की ज्योति भी जाती रही। इसके बाद नेत्रहीन अवस्था में उन्होंने पांच पुस्तकें बोलकर लिखी। उन्नीस सौ इकहत्तर में हरिद्वार में शांति कुंज की स्थापना की। यहीं से गायत्री परिवार की शुरुआत हुई। जीवन काल में उन्होंने पैंतीस सौ से ज़्यादा किताबें लिखी। पंडित जी ने बेरोजगार युवाओं और नारियों को अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए गांव में एक बुनता घर स्थापित किया। गायत्री परिवार की स्थापना साल उन्नीस सौ छब्बीस में हुई थी। गायत्री परिवार जीवन और संस्कृति के आदर्श सिद्धांतों का निर्माण करने वाला संघ है। गायत्री परिवार वसुधैव कुटुंबकम की मान्यता के आदर्श का पालन करता है। गायत्री परिवार की स्थापना श्रीराम शर्मा ने की थी। लगभग तीन किलोमीटर के क्षेत्र में फैला शांति कुंज आश्रम भारत का सबसे बड़ा और अद्भुत आश्रम है। श्रीराम शर्मा ने सनातन धर्म में कर्मकांड कराने वाले पुरोहितों की परिभाषा बदल डाली। हिंदू धर्म में धार्मिक कर्मकांड कराने का अधिकार सिर्फ ब्राह्मणों को ही है, लेकिन आचार्य ने इस प्रथा को जाति उन्मूलन अभियान चलाकर तोड़ दिया। आदिवासियों, पिछड़ों, दलितों और समाज के दूसरे उपेक्षित वर्गों को वैदिक कर्मकांड की शिक्षा दीक्षा देकर उन्हें पुरोहित के रूप में स्थापित किया। आज शांति कुंज में अलग अलग जातियों से जुड़े लोग वैदिक कर्मकांड कराने वाले पुरोहित के रूप में देखे जा सकते हैं। दो जून उन्नीस सौ नब्बे को गंगा दशहरे के दिन पंडित जी ब्रह्मलीन हो गए। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत सरकार ने उनकी स्मृति में एक डाक टिकट भी जारी किया। उन्नीस सौ चौरानवे में श्रीराम शर्मा के उत्तराधिकारी के रूप में उनके दामाद डॉक्टर प्रणव पंड्या ने संस्थान की कमान संभाली और दो हज़ार दो में डॉक्टर पंड्या ने शांति कुंज को नई दिशा देने के लिए देव संस्कृति विश्वविद्यालय की भी स्थापना की। चलते चलते बीस सितंबर को हुई दूसरी घटनाओं पर एक नज़र डाल लेते हैं। तेरह सौ अट्ठासी दिल्ली के सुल्तान फिरोज तुगलक शाह तृतीय का निधन। उन्नीस सौ तैंतीस भारत में होम रूल लीग की संस्थापिका एनी बेसेंट का निधन हुआ। उन्नीस सौ अड़तालीस फिल्म निर्माता निर्देशक महेश भट्ट का जन्म हुआ। दो हज़ार सात फ्रांस की सबसे वृद्ध महिला सिमोन कैपोन का एक सौ तेरह वर्ष की आयु में निधन हो गया। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करना और फॉलो करना न भूलें। ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस के लिए देखते रहिए editorji Hindi.